यह हमारी Green Series का दूसरा वीडियो है जिसके अंदर हम Herbal, Green Tees and Flour Tees के बारे में बात करेंगे जो भी Compositions में बताती हूँ वो आपको सारे इस वीडियो में मिल जाएंगे सबसे पहले हम बात करते हैं Immunity Boosting Tea की इसके अंदर यह गिलॉय का स्टेम है जो कि आपको वन इंच साइड का लेना है इसको आप कूट के या फिर आप इसको ग्रेट करके इस्तमाल कर सकते हैं चार से पाँच लेमन तुलसी है Mediterranean kind of तुलसी होती है इसकी मैंने लीफ ली है क्योंकि मैंने इसको अपने घर पे काफी सारा ग्रो कर रखा है उसके बाद यह गिलॉय लीफ है तो आप एटीस टू गिलॉय लीफ यहां पे ले सकते हो और फिर हमें हल्दी का इस्तमाल करना है जिसकी anti-oxygen पार सबसे जादा होती है anti-inflammatory इसका action होता है अगर आपको लगता है मौनिंग में आपका थोड़ा सा सूजन बनी रहती है तो आप इसका इसका इस्तमाल कर सकते हो इस तरीके से देखिए इन सब चीजों को हल्दी का जो पीस है तो इन्च का पीस हमें लेना है देखिए जा मैं इसको ग्रेट कर रही हूं तो इवन मेरा हाथ भी स्टेन हो रहा है तो इन सब चीजों को डाल के आपको 5-7 मिनिट तक बहुत अची तरीके से उबाल के इस पानी का पिंटे कर सकते हो बहुत ही हल्दी है ये बट एक चीज क हमेशा ध्यान रखें यिस तरीके की टीस का इस्तमाल करते हूए आप को इसको बार-बार बहुत जादा इसका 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 इस्तमाल नहीं करना है बिकाज ये एक Californ के से enlightenment अगर आप इसका ज्यादा इस्तमाल करेंगे तो इसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं अब हम दूसरी टी की तरफ जाते हैं अगर आपको थाइरोइड का प्रॉब्लम है डायपटीज का प्रॉब्लम है बीपी लो रहता है या फिर ब्लोटिंग रहती है तो इस टी इस गु अगें 15 ग्राम मैंने यहां पे जीरा लिया है अगर हम बात करते हैं डायबिटीज की तो इसके अंदर दालचीनी और हल्दी आपके इंसिलिन सैंसिटिविटी को बढ़ाता है धनिया आपकी थाइरोइड हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है थाइरोइड हेल्थ आप की स्टमक हेल्थ के लिए अच्छी रहती है यहां पे मैंने तुलसी लीव और साथ में एक गिलॉय की लीव भी एड करी है इन सबसे पहले आप इन सारी लीव को डालके बहुत अच्छा उबाल लीजिए अट लीस पांच मिनिट तक आपको उबालना है उसके बाद जो हमने यह सारे मिश्रन लिए थे उन सब को डालके अगें आपको पांच मिनिट उबालना है अगें यह टी आपके दिन में माक्सिमम दो बार इस्तमाल करिए इस तरीके की टी का इस्तमाल आपको बहुत जादा नहीं करना चाहिए अगें जैसे ही लास बार मैंने कहा था इसकी भी medicinal value है तो यह हमारी दूसरी वाली tea त्यार हो गई अब next tea उन लोगों के लिए है जिनको PCOD की तिकत है वेट लॉस करना चाहते हैं ब्लोटिंग हो जाती है या फिर आपका BPI रहता है तो यह एक natural diuretic है जो की ब्लोटिंग को या water retention को कम करता है जानी गयोंगे यह क्या है यह क कम से कम आपकी 15-20 पत्या होनी चाहिए दो आप यहां पे तुलसी की लीफ ले सकते हो यह यहां पे मैंने रामा तुलसी का इस्तमाल किया है और साथ में जो तीसरी चीज है वो lemongrass है यह तीनो ही चीजे मैंने अपने terrace garden में उगा रखी है तो totally organic है देखे यह मेरी lemongrass है ज इस तरीके से आपको 5-10 मिनट तक इन सब चीजों को डालके उबालना है lemongrass बहुत ही healthy होती है और इसका एक particular taste होता है अगर आप low feel कर रहे हो आपका mood खराब है तब भी बोलते हैं कि lemongrass का जो एक जो aroma होता है वो आपको feeling of goodness देता है तो बस यह आपकी टी तयार हो गई 5- साथ में डुबाल के आप इसका स्तमाल कर सकते हैं अब जो में टी के बारे में बात करने वाली हो यह मेरी एक personal favorite है आप जानते होंगे आपको हमारे यहां पे detox and relaxed tea के नाम से यह मिल जाएगी इसके medicinal value है अगर आप diabetes control करना चाहते है blood pressure, PCOD, hormonal imbalance and weight loss इसके अंदर यह tea का बहुत इसके अंदर hibiscus है, moringa है, tulsi है, rosemary है, milk thistle है and साथ में इसके अंदर rose leaves है तो इसको करना कुछ नहीं है अपने 15 ग्राम लेके एक कप में डाल के इसको बहुत अच्छा उबालिए and आपकी tea ready but इसको थोड़ा करना चाहते है तो देखे मैं इसके अंदर flowers डाल देती हूं किस तरीके से ताल सकते है, curry leaves and ganda की flowers जो है उसकी petals आपने ले ली, mogra की petals आपने ले ली, ये हरसंगार के फूलन की खुश्भू बहुत अच्छी होती है इसको आप अट कर सकते हो, ये pea flower या shoe flower कहलाता है बहुती commonly available होता है इसको आप सितमाल कर सकते हो, उसके बाद जो सबसे जोन होते हैं and साथ में ये आपकी tea को बहुती अच्छा सा फ्लेवर देते हैं ये जब आपकी tea बन गई तो आप चाहें तो इसके अंदर lemon add कर सकते हो, lemon vitamin C होता है तो आपकी tea का nutrition level बढ़ा देता है, because मेरे याँ बहुत सारे lemon होते हैं तो देखे इस तरीके से आप भी स्टो कर सकते हैं, मैं इसके अंदर थोड़ा सा aloe vera भी डालना पसंद करती हूँ, again nutrition value बढ़ जाती है, तो देखे इस तरीके से आपकी flour tea तयार हो गई, आपने tea एक पर बनाई और आपने इस तरीके से container में डालके उसके अंदर flowers की petals डाल दी, तो इस तरीके से आप इसको बना के मोडिफाय कर सकते हैं, तो चलिए अब चलते हैं, एक simplest herbal tea की तरफ, अगर आपको stomach का problem रहता है, thyroid है, या फिर अगर आपने generally मेरी diet में दिखा होगा, मैं हर half an hour पे different herbal water prefer करती हूँ, अगर आप उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं, तो I think this herbal mix आपकी सारी problem को solve कर देगा, तो इस यहां पे जीरा, अजवाइन और धनिये को बराबर quantity में लेके, इसको मैंने piece के, बारीक piece के अलग रख दिया है, और मैंने soft अलग से piece है, अगर ठंड में आप soft का intake नहीं करना चाहते हैं, तो अब भले ही ना करें, और soft को आपको बहुत ज़दा दरदरा नहीं पीसना, आप आपको इसको मोटा मोटा piece के रखना है, फिर आप इन दोनों चीजों को मिला के mix बना के रख सकते हैं, तो तीन चीजों को हमने बारीक पीसा है, soft को हमने दरदरा piece है, उसका reason यह है कि अगर आप soft को बहुत बारीक पीस हैंगे, तो हो सकता है आपको खासी की दिक्कत हो, वि बहुत अच्छा आप इसको उबाले, अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं आता है, तो आप इसको डाइल्यूट करके, आनि कि अगर आपने 200 ml में 15 गराम डालके आपने इसका टी बनाया है, और अगर आपको यह बहुत ज़दा पंजिंट लगता है, तो आप अगर आपको पीरियट्स का प्रॉब्लम रहता है, तो फिर आप यहां पे अजवाईन की मातरा बढ़ा सकते हो, अगर आपको स्टमक डिस्टरबेंस रहते हैं, तो हम यहां पे जीदे का इंटेक बढ़ा सकते हैं, तो यह चारो ही चीजें हर्बल, इनका फाइदा होता है, जैसे सौफ है, वापके स्किन की हल्थ के लिए बहुत अच्छा है, यह पूरा कॉम्पोजिशन आपकी शुकर को मैनेज करने में, पीसी ओडी के लिए, और आपके बीपी को मैनेज करने के लिए बहुत अच्छा रोल प्ले करता है, तो यह हमारी सारी टी है, जो कि मैंने यहां पे डिस्कस करें। एक बहुत ही इंपोर्टन टी है, मॉरिंगा तुलसी टी, जो आपने देखा होगा मेरी डाइट में ज़रूर होती है, अगर आपको हॉमोनल इंबालन्स है, वीकनेस बनी रहती है, इस्पेशली विमन के केस में, अगर आपको मूट स्विंग्स रहते हैं, या मिनोपॉजल स्टेज में, आपके हाट फ्लशे होते हैं, हाथ पर में बहुत ज़दा दर्द होता है, नीप पेन होता है, आइ तिंग दिस्टी इस फॉर यू, इसके अंदर आपको मौरिंगा और तुलसी लेनी है, 50-50% की क्वांटिटी में, यानि 1 इस्टु 1 का रेशियो होना चाहिए, आप इन दोनों चीजों को लेके आप इसको सुखा लीजिए, मैंने यहाँ पे रामा, श्यामा, तुलसी का मिक्स, और साथ में मौरिंगा, जिसको हम सहजन भी बोलते हैं, इसकी लीव्स का मैंने मिक्स बना रखा है, और फिर इसको जब भी आपको, या तो आप इस तरीके से सुखा लीजिए, या फिर आप इसको पाउडर फॉर्म में भी रख सकते हो, और पाउडर फॉर्म में आप इसको रख के, जब आपको टी बनानी हो, तो एक कप के अंदर, अराउंड टू हंडर एमिल वाटर के अंदर, ये आपका पंदरा ग्राम के करीब आपको डालना है, और वस बहुत अच्छा उबाल लीजिए, इसको दो से तीन बार जब ये उबल जाए, तो इस तरीके से आप इसको च्छान के रख सकते हैं, और आप दो से तीन बार तक इसका आप इंटेक कर सकते हो, इस्पेशली पीरिट्स के टाइम और मिनोपॉस के टाइम, ये आपको बहुत हेल्प करता है, तो चलिए, अब नेक्स्ट, लास्ली हम बात करते हैं, एक ऐसे सिंगल इंग्रेडियन्ट की, जो कि हमारी बॉड़ी को बहुत ही एफेक्टिवली डीटॉक्स भी करता है, और रिजुवनेट भी करता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, सेलरी लीज है, यह मैंने अपने होम गार्डन में ग्रो कर रखी है, आपको कुछ नहीं करना है, बस वन हैंफुल सेलरी लीव्स लेनी है, और आपको इसको पानी में उबाल के, एक गिलास पानी इस तरीके से आपको मॉनिंग में लेना है, सेलरी बहुत ही एफेक्टिवली आपके बॉडी को दीटॉक्स करती है, हाइडरेट करती है, साथ में ब्लट फ्लो को बढ़ाती है, आपके शुगर को कंट्रोल करती है, वाइटमिन के और कैल्शियम का कॉम्पोजिशन इसके अंदर जादा होता है, और साथ में ये आपकी गैस्ट्रिक हेल्थ को भी बिटर बनाती है, तो आपने देखा होगा जब भी मैं अपना डीटॉक्स प्लान देती हूँ, तो इसके अंदर इस तरीके से मैं celery water या फिर celery का juice भी first thing in the morning डालती हूँ, तो इसको आप इस तरीके से बना सकते हो,